Hello बच्चों, आज हम सुनेंगे एक भूखे शेर और खरगोश की कहानी। एक बार एक जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन वो जंगल में घूमने गया और वहां उसको तेज भूख लगने लगी। शेर जंगल में शिकार के लिए इधर उधर देखने लगा। अचानक उसको एक घास की झाड़ी में एक खरगोश दिखा। शेर ने खरगोश से कहा, मेरे को बहुत तेज भूख लगी है, मैं तुझे खाना चाहता हूँ। खरगोश ने बोला, मैं तो बहुत छोटा हूँ, शेर राजा की तो भूख भी नहीं मिटेगी। खरगोश की इस बात पर शेर हंसने लगा और कहा, तूने सही कहा, लेकिन मैं तुझे खाऊंगा। खरगोश बोला, ठीक है, आप जंगल के राजा हो, आप मुझे खा सकते हो। लेकिन जैसे ही शेर खरगोश को खाने के लिए गया, शेर रुक गया और बोला, मैं जंगल का राजा हूँ और राजा अपने लोगों का भला चाहता है, इसलिए मैं तुझे नहीं खाऊंगा। इतना कहकर शेर ने नदी में पानी पिया और जंगल की ओर चला गया। बच्चों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें किसी को नुकसान नहीं देना चाहिए, सभी को एक साथ खुश रहना चाहिए। कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।